दर्शकों जेके अपडेट में आपका स्वागत है मैं प्रेशांत भारतवाज इस समय की बड़ी अपडेट जो है वो शिरनगर से आ रही है वहाँ पर जमू कश्मीर बैंक के फोर्मर एक्सकूटिव प्रेसिडेंट और एक्स चेर्मेन जो थे परवेज अहमद नेंगरू उ आज एक केस के मामले में अरेस्ट कर लिया है उन पर आरोप है कि उन्होंने अपने कारेकाल के दोरान एक टेंडर फ्राड जो की हाउसकीपिंग में हुआ था उसमें जो कंपनी शामिल थी उसको नाजाइज फैदा दिलाया था तो परवेज अहमद नेंगरू है इन्हें आ यह जो मामला था हुआ हाउसकीपिंग का था और उसमें मुंबई की एक कंपनी है सीला सोलूशन प्राइवेट लिमिटेड इस कंपनी को जो फैदा दिया गया नियमों की अंदेखी की गई उसकी वज़े से बैंक को 6 करोड 29 लाख 56,575 रुपे का नुकसान उठाना पड़ इतनी बड़ी रकम से जुड़ा यह मामला था और इसी मामले की पूरी तरह जाच करने के बाद आज एंटी करेप्शन ब्यूरो ने जो जमू कश्मीर बैंक के पूर CEO और एक्स चेर्मेन थे परवेज जैमन नेंगरू उन्हें उनके शिरनगर इस आवाज से गरफतार किया है जो और इसके बारे में रिपोर्ट से वो यही अभी एसी बी की और से जारी की गई है कि सीला सोलेशन प्राइवेट लिमिटेड जो थी उसको पूरी तरीके से नियमों का पालन किये बिना हाउस कीपिंग का एक टेंडर दिया गया था और उस टेंडर में फ्रोड किया ग बड़ा था और इस वज़े से इस मामले की जांच की जा रही थी और आज जब जांच की पूरी वो हुई तो उसके बाद एंटी करफ्शन ब्यूरो की एक टीम ने शिर्नगर इस्तित परवेज एहमद नेंगरू के आवास पर छापा मारा और उन्हें वहां से अरेस्ट कर लिया तो यह इस वक्त की सबसे बड़ी अपडेट है कि शिर्नगर में जमू कश्मीर बैंक के पूर चेर्मेन परवेज एहमद नेंगरू को एसी बी ने एंटी करफ्शन ब्यूरो ने उनके घर से हिरासत में ले लिया है इस बारे में और अधिक जो भी जानकरिया मिलेगी हम आपको लगातार देते रहेंगे ऐसी अपडेट के लिए जुड़े रहे हैं जेके अपडेट के साथ नमस्कार आधूनिक फेसिलिटीज हैं तो MV इंटरनाशनल स्कूल में आईए और अपने बच्चे के सुनहरे भविश्य की सीट बुक करवाईए एडमिशन के लिए कुछी सीटे बची हैं हमारी ट्रांस्पोर्ट जम्मू सांबा और कठुआ जिलों में उपलब्ध है और हाँ इस सा पर देख रहे हैं तो हमारा फेस्बुक पेज लाइक जरूर करें अजय करें जरूर को इंटीजमिंट प्लेस कोन्तक्त सेवन जरूर ने नहीं है ईइऑ